हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं आपको बताने माला हूँ आज अलग-अलग तरह की जो फिट्स आती है जटके आते हैं एपिलेपसी उसके बारे में मैंने कहीं वीडियो में इसके पहले जिक्र किया हुआ है अब अलग रूप से आपको बताता हूँ क्या होता है कि दो तरह की एपिलेपसी की बीमारी आती है मतलब ब्रेन जिसका ओरिइन ब्रेन में भेजे में है उसकी बात मैं कर रहा हूँ एपिलेपसी जहटके मिरगी एक तो एक कुछ तभी कारण है जिसको होते सेकेंडरी एपिलेपसी कुछ तभी कारण है उसके वज़े से फिट आ रही है दुसरा होता है कि primary epilepsy जब कोई कारण नहीं है और बिना कारण की भेजे में कुछ तो भी ऐसे electrical impulses तैयर हो जाती है और वो electrical impulses, electricity जैसे impulses तैयर होती है और उसके वज़े से फिटाती है उसको जोते है primary epilepsy तो पहले बोलता हूँ secondary epilepsy, secondary epilepsy मतलब यह होता है कि कुछ तभी बीमारी है और वो बीमारी primary है और secondary जटके आ गए पहले कुछ तभी है उसके बज़े से जटके आ गए जैसा बुखार आगा तो जटके आ सकते है बुखार में, बच्चों में काफी असर मतलब का जटके आ गए तीबी होने से दिमाग के टीबी होए उसके वज़े से जटके आते हैं दिमाग में बुखार चड़ गया उसके जटके आते हैं फिर दिमाग को मतलब बेज़े को मार लग गया हेड इंजिरी हो गई वह एक कारण हो सकता है कि दिमाग में खून का दवरा कम प योड़त मेरे घएगा है कि जिसके वाज़े से से कंडरे मैं जटका आना चलो जाएंगा ऐपिलिपसी आएकश़ प को है तो उसके लिए फिर ऊजो बीमारी पहले माली जो है उसका भीमारी भेजी की है तो फिट है तो मिर्गी है तो चांटके बिद के से मगलत वह एल्यक्तिकल आउनसेजेज बिजली जैसे चमक प्रिसा एकडम इतना चमकति न चालो जाते है इतना इंपलसस त्यारइज आ देखाए एक मिनिट देर मिनिट बहुत ज्यादा हों कि दू-तिन मिनिट चलती है और उसमें व्यक्ति जोई वह सड़नली गिर जाएगा खड़े खड़े गिर जाएगा ड्राल से गिर जाएगा एक दम बेवश हो जाएगा बेवश होने के बाद में हात पर में जटके आना उसको शुरू हो जाएगा तो शुरू में वो आवाज गहसेंगा जमिन के ऊपर, जबान दात के नीचे आ जाएंगी, दात के बीच में आ जाएंगी, मुँमें ज्छाग आ जाएंगा, और उसको कहीं भी लग सकता है कि गिर गया है तो, लोग काफी सारे जमा हो जाते हैं, फिर कोई उसका नाग दबाता, कोई कुछ करता है, कोई जाता है, और बेहोश रहता है, जो लोग आजू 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 रहते हैं, उनका एक ही काम है, कि उसका जो गर्दन है, वो एक तरफ करने का है, जाग जाता है मुझे पोछने का है, मुझे कुछ डालने का नहीं है, कुछ सुंगाने को देने का नहीं है, उसको कुछ भी तक यह जो बीमारी है इसका कारण ढूंडने के लिए जब हमारे पास में जब लाते है पेशेंट को फिर हम क्या करते कि उसका इलेक्ट्रो इनकेफेलोग्राम निकालते हैं विएजी की जिससे बेज़े में क्या बीमारी है वो दिखती है उसका डियागनुसिस हो सकता है या फिर सीट्री स्कन निकालते हैं कि तो शाग अगया कुछ शग और पिर अमराय pinky मिलता है तो व वो करन काworks करते और कुछ कारण नहीं मिला तो काफी सारे पेशेंट में ऐसा आती है band तो सब्रेटी स्कैन नॉर्मल है, MR आ नॉर्मल है, थीजी नॉर्मल है, सब कुछ नॉर्मल है, मगर फिट तो आ रही है, ये फिट का विशिभर रहता है कि वह 15 दिन में महने में एक बार किसको आ थी है, किसको रोच एकाज़ीवारा सकती है, किसको एक वटके पर अब हमेद म करने का नहीं है उसके लिए बहुत सारी दवाईया भी निकलिए और यह फिट के जटके जो है 101 टक का अच्छे हो सकते हैं तीन साल से पांस साल दवा लेना बहुत जरूरी है यह फिट आने के पास में वह एक्टी ब्योश हो जाती है तो आग के पास में इनको कुछ दिन तक काम नहीं करने देना चाहिए या तैरने के लिए अलाव नहीं करना चाहिए या गाड़ी के ऊपर अलाव नहीं करना चाहिए या कोई ड्राइविंग अगर करते हिए तो ड्राइविंग मतलब कोई ड्राइवर है उसको फिटके आते तो उसको ड्राइविंग करने के लिए मना करना चाहिए वोग जटका उसको आ गया तो उसके पीछे जो बैटे लोग है जो टैक्सी को ड्राइव कर रहा है तो काफी सारे लोगों को खत्रा हो सकता है तो medically they are unfit, जब तक वो control नहीं होता पुरा fit का चटका तब तक उनको यह सब allow नहीं करना चीए। तो उनको completely पूरा अच्छा normal life हो जी सकते हैं। कुछ इसमें बीमारी में कुछ ऐसी दवाई हैं जो दवाई देने के बाद में आंको खुझली आके। तो ऐसा कुछ खुझली वगर आ गई तो समझना कि यह दवाई की reaction है तो दवाई बदल के जैना पड़ता है। हमरे पास में बच्चे लाते हैं लोग तो कभी-कभी ऐसा होता है कि उनको जनम के समय जनम लेते हैं बच्चे उस समय उनको मतलब जनम के बाद में बच्चा रोता है तो रोता नहीं है। इसका मतलब उसको oxygen जितना जाना चाहिए था वह oxygen प्राणवाई दिमाग तक गया नहीं उसको hypox हो गया तो वह मंदबुद्धी का बच्चा होता है और ऐसे बच्चे में भी fit आती तो उनको भी दवा की जरुद है और वह दवाई उनको देते है बच्चों को तो भी अच् syndrome जिसकी आखे ऐसी तेड़ी रहती है थोड़ा मुह ऐसा छोटा रहता है उसको ऐसी अकल ठीक रहती है समझ थोड़ी कम IQ नॉर्मल ये जिस बिलो नॉर्मल मगर उसका उसका ग्रोध बराबर ने रहता आखे थोड़ी तेड़ी रहती है डाउन syndrome है काफी बच्चों में बु को भी फीट आ सकती है फिर लोग पुछते कि वही यह जो विमारी इसकी शादी है यह बेखती कि शादी हो सकती क्या तो शादी हो सकती है शादी में कोई अर्चन नहीं है मगर जैसी लड़की है तो क्या करते है लड़की वाले यह चुपाते हैं बात फिर शादी के बाद म और फिर उनको ऐसा लगता है कि हमारा विश्वासगात हो गया हमको बता है नहीं तो बताना जरूरी है शाजी के पहले अरचन यह है कि बता है तो कोई शाजी करेगा नहीं विदिः इसलिए बताया तब िखलीव है ने बताया तब तखलीव है मगर बताया तो अच्छा है ट्रांस्फरंस ही ताकि फिर बाद में हमको वोसा दिया ऐसा कि इसको लगता नहीं यह लोग बच्चे भी कर सकते हैं बच्चों को भी प्राब्लम ऐसे नहीं अनुमोंशिक नहीं है कि मापाप कोई दी फीट आती है तो बच्चों को फीट आएंगे ऐसा कुछ जरूरी नहीं है मगर तीन साल से पांस साल दवाई लेते हैं तो यह पूरा 101% अच्छे हो जाएंगे आपके संपर्ग में ऐसे काफी लोग होंगे कि जिनको दवाई लेने के बाउजूद भी फीट आती है तो जरूर उनको यह वीडियो बताएगा शेयर करो वो दवाई यह बराबर एप्रोप्रेट डोस में लेते हैं बराबर मात्रा में लेते हैं तो 101 टक का फीट अच्छे हो सकती है तो उनको जरूर यह वीडियो शेयर करो आप सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू बेरे मच्छ